अस्सलाम वालेकुम। लेसन नंबर थर्टीन का डायलॉग नंबर थ्री किन दो लोगों के दरमियान है? एक शाओली है, शाओली को हम सब बड़ी अच्छी तरह जानते हैं और साथ उसका एक कोलीग है, थोंगश है, जो कि एक लड़का है और ये दोनों बातें कर रहे हैं फ़ोन कॉल पे। 在打电话 फ़ोन कॉल पे, फ़ोन कॉल पे जो लड़का है वो कहता है शाओली को कहता है शाओली 周末你一般跟小刚出去看电影吗？कि क्या वीकेंड पे आप शाओकांग के साथ आमतौर पे मूवी देखने जाते हैं? हाँ, वर्ड बाय वर्ड बताता हूँ। 周末 मतलब वीकेंड, 你一般 मतलब तुम आम तौर पे, 跟小刚小刚के साथ, 出去 बाहर जाके, 看电影吗 मूवी देखती हो? शाओली क्या कहती है? 我很少去电影院看电影 कि मैं बहुत कम सिनेमा में जाके मूवी देखती हूँ। 电影院 मतलब सिनेमा। 我更愿意 मैं मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है, मैं ज़्यादा प्रेफर करती हूँ 在家 घर पर 看电视 टीवी देखना। 我更愿意在家看电视 मैं घर पर टीवी देखना ज़्यादा पसंद करती हूँ। तो कोलीग 同事 क्या कहता है? 看电视有什么意思啊？कि टीवी देखने में क्या मज़ा है या फिर टीवी देखने में क्या फ़न है। 看电视有什么意思啊？意思का मतलब पहले आपने मीनिंग पढ़ा होगा, इसका मतलब इंटरेस्टिंग भी होता है और इसका मतलब फ़न भी होता है, यानी कि टीवी देखने में क्या फ़न है, क्या मज़ा है। 同事 साफ पता चल रहा है उल्टे सीधे मशवरे दे रहा है, शाओली को बहकाने की कोशिश कर रहा है। भला वो ये बातें करने वाली हैं जो वो कर रहा है, लेकिन शाओली बिल्कुल भी उसकी बातों में नहीं आ रही। शाओली कहती है 可以一边吃一边看 कि हम खाने के साथ साथ टीवी देख सकते हैं। 坐久了 अगर ज़्यादा देर तक बैठे रहें, 还可以站起来 और तो खड़े भी हो सकते हैं। 休息一会儿 आराम के लिए, थोड़ी देर आराम के लिए, मतलब कि टीवी सिनेमा में जब मूवी देखनी है तो बैठे ही रहते हैं दो ढाई घंटे, तो घर में टीवी देखेंगे तो हम साथ साथ खा पी भी सकते हैं, ज़्यादा देर बैठने पर हम उठ के ज़रा आराम भी कर सकते हैं। शाओली फिर 同事 क्या कहते हैं? 同事 अभी भी बाज नहीं आ रहा, उल्टे मशवरे दे रहा है शाओली को। कहती है, कहता है 你应该多出去走走 कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा बाहर निकल के घूमना फिरना चाहिए। 应该का मतलब होता है चाहिए।
这样 इस तरह से 你们的生活 आप लोगों की ज़िंदगी 会更有意思 ज़्यादा मज़े की होगी या ज़्यादा दिलचस्प इंटरेस्टिंग होगी। 同时 कहता है कि आपको बाहर निकल के ज़्यादा घूमना फिरना चाहिए, इस तरह आपकी ज़िंदगी में ज़्यादा फ़न होगा। लेकिन शाओली शाओली एंड में तो मुँह तोड़ जवाब दे दिया है। शाओली कहती है, 有他在 कि वो हो ना मेरे पास मतलब कि शाओकांग, यहाँ पे 他 से मुराद शाओकांग है। 我的生活已经很有意思了। तो फिर मेरी ज़िंदगी में ऑलरेडी बहुत फ़न है, बहुत इंटरेस्टिंग है मेरी ज़िंदगी। शाओली ने अपने कोलीग को 同事 को लाजवाब कर दिया है, कहती है कि शाओकांग मेरे पास हो तो मेरी ज़िंदगी में ऑलरेडी बहुत फ़न है, बहुत मज़ा है। उर्दू इंग्लिश ट्रांसलेशन आप देखिएगा और साथ में कमेंट सेक्शन में बताइएगा शाओली के लिए कोई तारीफ़ होनी चाहिए यहाँ पे। उर्दू इंग्लिश ट्रांसलेशन है। शाओली बिल्कुल भी अपने कोलीग की बातों में नहीं आई, हर बात का मुंह तोड़ जवाब दिया और एंड पे तो लाजवाब ही कर दिया है कि अपने मशवरे अपने पास रखो, मेरी ज़िंदगी में शाओकांग है तो सब कुछ है, शाओकांग नहीं है तो कुछ भी नहीं है। हम्म न्यू वर्ड्स मैंने हाईलाइट किए हैं। ये छोटा सा आर्टिकल है, ये आर्टिकल बहुत अपनी जगह पे अच्छा है अगर इसको समझा जाए तो। पहले मैं इसका थोड़ा सा इंट्रोडक्शन करवा दूं कि ये एक फ़ीमेल, एक ख़ातून की बातें हैं जो कहती है 刚结婚的时候 यानी कि जब मेरी नई नई शादी हुई थी, 我丈夫是中学老师 मेरे हस्बैंड मिडिल स्कूल टीचर थे। 中学老师 मतलब मिडिल स्कूल टीचर। 他喜欢 उनको पसंद था 每天早上 हर रोज़ सुबह 起床后 उठने के बाद 一边吃早饭 नाश्ता करना 一边看报纸 नाश्ता करने के साथ साथ अखबार पढ़ना। यानी कि ख़ातून का कहना है कि जब उनकी नई नई शादी हुई थी तो उनके जो हस्बैंड हैं वो मिडिल स्कूल टीचर थे, उनको पसंद था हर रोज़ सुबह उठने के बाद नाश्ता करने के साथ साथ अखबार पढ़ना। आगे क्या कहती हैं? कहती हैं जी 十年过去了 दस बरस गुजर चुके हैं। 现在他已经是校长了 कि अभी वो ऑलरेडी हेडमास्टर बन चुके हैं। दस सालों के बाद उनके हस्बैंड हेडमास्टर बन चुके हैं। 因为太忙 मसरूफियत की वजह से 每天早上 हर रोज़ सुबह 我起床后 मैं उठने के बाद तो 看不到他 उनको देख नहीं पाती। 晚上很晚 रात को बहुत देर से 他才回到家 वो घर वापस लौटते हैं।
ख़ातून का कहना है कि दस बरस गुजर चुके हैं, अभी वो ऑलरेडी हेड मास्टर या मतलब प्रिंसिपल बन चुके हैं। मसरूफ़ियत की वजह से मैं सुबह उठने के बाद, मतलब कि उनके हस्बैंड की मसरूफ़ियत की वजह से आ, मैं सुबह उठने उठने के बाद उनको देख भी नहीं पाती। रात को वो बहुत देर से वापस लौटते हैं। 我真怕 मुझे डर है 他累坏了 कि थकावट से उनका बुरा हाल हो जाएगा। ख़ातून कहती हैं कि मुझे डर है कि थकावट से उनका बुरा हाल हो जाएगा। 希望 उम्मीद करती हूँ या मेरी ख्वाहिश है 他他能少一些会议 कि उनकी मीटिंग्स ज़रा कम हों। ख़ातून विश कर रही हैं अपने हस्बैंड के लिए कि उनका काम यानी उनकी मीटिंग्स कम से कम हो जाएं, 多一些休息 और वो आराम कुछ ज़्यादा करें। 可以经常和我 अक्सर ज़्यादा से ज़्यादा मेरे साथ, 还有孩子 और बच्चों के साथ 在一起 इकट्ठे गुजारें टाइम। ख़ातून का एंड पे क्या कहना है कि मुझे डर है कि थकावट से उनका बुरा हाल हो जाएगा। मेरी विश है कि उनकी मीटिंग्स कम से कम हों और वो आराम थोड़ा ज़्यादा करें और मेरे साथ और बच्चों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वक्त गुजारें। ये ख़ातून का कहना है वो परेशान है अपने खाविंद के लिए कि उनका काम कम हो जाए। उर्दू इंग्लिश ट्रांसलेशन आपके सामने है। आपको चाहिए अगर मिस कोई कन्फ्यूजन है, अभी तक कहीं से कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हुआ तो उसका आसान सोल्यूशन है, वीडियो को यहाँ पे उर्दू इंग्लिश ट्रांसलेशन में पॉज करके समझ लें या ज़रूरत हो तो अपने पास लिख लें। उसके बाद इस आर्टिकल को, इस छोटे से आर्टिकल को, इस पैराग्राफ को दोबारा से सुनेंगे, देखेंगे इस लेसन को तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा। वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो सपोर्ट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। दुआ में याद रखिएगा, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल भी ज़रूर रखिएगा। इसी के साथ इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।